नमस्कार, आप देख रहे हैं PDS News, मैं हूं पीसी सैनी। थ्री राज बटालियन एनसीसी सीकर द्वारा थोई कस्बे के राजस्थान ग्रामीण पीजी कॉलेज में NCC भर्ती का आयोजन किया गया। राजस्थान ग्रामीण पीजी कॉलेज एनसीसी प्रभारी कैप्टन सरदार मल यादव ने बताया कि यह भर्ती सूबेदार अवतार सिंह, नायक सूबेदार सतीश कुमार, हवलदार सुभाष चंद्र, विजय सिंह, ओम प्रकाश द्वारा संपन्न कराई गई। भर्ती में 1600 मीटर दौड़ का आयोजन किया गया। दौड़ के लिए अलग-अलग बैच बनाए गए, जिनमें से महाविद्यालय के कुल चौरानवे विद्यार्थियों ने दौड़ में भाग लिया, जिसमें से बयालीस विद्यार्थियों ने दौड़ पास की। दौड़ में सफल होने वालों का फिजिकल किया गया, जिसमें हाइट, पुशअप, सिटअप आदि गतिविधियां हुई। फिजिकल के बाद लिखित परीक्षा का आयोजन किया गया। लिखित परीक्षा के बाद मेडिकल जांच की गई। अंत में साक्षात्कार हुआ। देखिए रिपोर्ट में।
खोलो अपने। ऊपर कर बनियान, ऊपर कर लो, ऊपर कर लो। Down up down up down. करता था Patel ji. Up down down up down up down up.
महाविद्यालय राजस्थान ग्रामीण पीजी कॉलेज थोई में आज थ्री राज बटालियन एनसीसी सीकर द्वारा NCC भर्ती का आयोजन हुआ, जिसमें थ्री राज बटालियन एनसीसी सीकर के सूबेदार मेजर सूबेदार अवतार साहब, नायब सूबेदार सतीश साहब, हवलदार सुभाष जी, प्रकाश जी और इनके द्वारा विजय साहब इनके द्वारा भर्ती का आयोजन हुआ, जिसमें सबसे पहले 1600 मीटर दौड़ बॉयज़ की और गर्ल्स की 800 मीटर दौड़ हुई, जिसमें जो अच्छे परफॉर्मेंस करने वाले बच्चे थे वो आगे आए और उनका दौड़ में सिलेक्शन हुआ। उसके बाद इनका मेडिकल फिटनेस हुआ, उसके बाद में इनके सिटअप और पुशअप। इस प्रशिक्षण से गुजरने के बाद इनका रिटन टेस्ट है और रिटन टेस्ट होने के बाद में इनका इंटरव्यू होगा और उसके बाद इनकी final list three Raj battalion NCC Sikar के जो सीओ अजय साहब हैं उनके द्वारा जारी की जाएगी, जो दो चार दिन में यहाँ सूचना पट पर लगा दी जाएगी। ये भर्ती तीसरी भर्ती है महाविद्यालय की, क्योंकि 2020 में इसमें NCC मिली थी तो 2020-21 में पहला बैच हुआ है, 21-22 में दूसरा और 22-23 में तीसरा बैच है। यहाँ के जो फर्स्ट जो एनरोलमेंट हुए थे उन बच्चों का सी सर्टिफिकेट का एग्ज़ाम अभी फरवरी में होगा। तो मैं तो यही कामना करता हूँ कि आसपास के जो अच्छे फिजिकल वाले जो बच्चे हैं, गेम्स वाले जो बच्चे हैं, जिनके पहले ए सर्टिफिकेट हुआ है रहा है NCC का, वो बच्चे आगे आएँ और NCC में भाग लें, क्योंकि NCC का बेनिफिट लोग ये मानते हैं कि अग्निवीर आने के बाद में NCC का बेनिफिट कम हो गया है। मैं ये मानता हूँ कि अग्निवीर आने के बाद में NCC का बेनिफिट और भी ज़्यादा हुआ है। लोगों की केवल ये जो सोचने की जो क्षति है, मानसिकता है, वो ही बदल गई है कि चार साल में अपन NCC के क्या करेंगे, जबकि NCC अपन को समाज में कैसे जीना है, वर्दी को पहनना है, बोलचाल की भाषा है, अनुशासन है, बहुत चीज़ें सिखाती है। तो मैं तो ये मानता हूँ कि हर बच्चे को NCC में भाग लेना चाहिए, उनको अग्निवीर से नहीं जोड़ना चाहिए।
सर NCC को लेकर और स्पोर्ट्स को लेकर राजस्थान ग्रामीण पीजी कॉलेज महाविद्यालय जो है वो क्या भूमिका लेकर चलती है?
सर, पहले ये राजस्थान ग्रामीण पीजी कॉलेज थोई यानी अपने आप में एक महारत हासिल है स्पोर्ट्स के मामले में, क्योंकि इसका राजस्थान यूनिवर्सिटी में और शेखावाटी यूनिवर्सिटी में दोनों में एक छत्र शासन रहा है और अब की बार भी वही है स्पोर्ट्स के मामले में इस कॉलेज का दूसरा कोई शानी नहीं है। रही बात NCC की, तो NCC में भी यहाँ के जो बच्चे हैं वो फिजिकल में मोर इंटेलिजेंट हैं और हर प्रकार की गतिविधियों में यानी हमेशा आगे रहते हैं। यहाँ तक कि मैं बताऊँ कि मेरे यहाँ के दो बच्चे हैं, अभी टीएससी में दिल्ली गए थे। चार बच्चे मेरे पीआईजीसी कैंप यानी जो आरडी में सिलेक्शन होते हैं उनमें चार बच्चे हैं मेरे, और बाहर जो ट्रैकिंग कैंप हैं उसमें भी तीन बच्चे जा चुके हैं मेरे। वो ईबीएस भी कैंप है उसमें भी मेरे तीन चार बच्चे हैं, वो ईबीएस भी कैंप भी कर चुके हैं। इसलिए मैं ये मानता हूँ कि जो बच्चे यहाँ हैं NCC में वो हर क्षेत्र से, जिनको मैं कहूँ कि सर्वांगीण विकास, हर क्षेत्र में वो हमेशा अग्रणी हैं और वो बच्चे स्पोर्ट्स में भी यानी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।
शुक्रिया sir.
Thank you.